दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं गेहूं की फसल की। गेहूं की फसल में पहली सिंचाई कितने दिन में करें? गेहूं की फसल में पहली सिंचाई का सही समय क्या है? दोस्तों, आप सभी किसान भाइयों का स्वागत है हमारे चैनल Bundelkhand Farming में। आज हम जानेंगे गेहूं में पहली सिंचाई का सही समय क्या है। दोस्तों, गेहूं की फसल से अच्छा उत्पादन लेने के लिए गेहूं की फसल में पहली सिंचाई बहुत महत्वपूर्ण होती है। आज हम जानेंगे हमें गेहूं की फसल में पहली सिंचाई कब करनी है। हमारे बहुत से किसान भाई गेहूं की फसल में 20 से 25 दिन में सिंचाई करते हैं और बहुत से किसान भाई 25 से 30 दिन में सिंचाई करते हैं। दोस्तों, हम लोगों को गेहूं की फसल में दिन के हिसाब से सिंचाई नहीं करना है। दोस्तों, गेहूं की फसल में हम और आप लोगों को ये देखना है कि गेहूं की जो फसल है हमारी, उसका जो पौधा है, उस पौधे में जड़ों का कितना विकास हुआ है। दोस्तों, बहुत से किसान भाई 21 दिन में सिंचाई कर देते हैं, 20 दिन में सिंचाई करते हैं। दोस्तों, मेरा मानना है कि 20-21 दिन में का जो पौधा होता है गेहूं का, उसमें जड़ों का सही विकास नहीं हो पाता है। दोस्तों, जब हमारे पौधे में जड़ों का सही विकास नहीं हो पाएगा तो हमारे पौधे की जो ग्रोथ है वो भी सही तरीके से नहीं हो पाएगी और इस प्रकार से हमारी फसल में उत्पादन की कमी हो जाएगी। हमारी फसल उतना उत्पादन नहीं देगी जितना उत्पादन उसको देना चाहिए। दोस्तों, आप जो पौधा देख रहे हैं ये 20 दिन का पौधा हो चुका है और आप देख रहे हैं इसमें जड़ों का पूर्ण रूप से विकास अभी नहीं हो पाया है। अभी इसमें जड़ों का विकास होना बाकी है। साथियों, अगर हम इसमें अभी सिंचाई कर देंगे, 20 दिन में या 21 दिन में इसमें सिंचाई करेंगे तो इसमें जड़ों का विकास रुक जाएगा और जब जड़ों का विकास रुक जाएगा तो हमारा पौधा अच्छी ग्रोथ नहीं कर पाएगा।
दोस्तों, ये जो आप पौधा देख रहे हैं ये पूरे तीस दिन का हो चुका है। दोस्तों, आप देख सकते हैं इसमें कितना बढ़िया जड़ों का विकास हुआ है। जो 20 दिन का हमने पौधा दिखाया था उसमें पूर्ण रूप से जड़ों का विकास नहीं हो पाया था और इस पौधे में देखिए आप कितना अच्छा जड़ों का विकास हुआ है। अब ये पौधा हमारा सिंचाई के लिए तैयार है। दोस्तों, इस अवस्था में हम अपनी गेहूं की फसल में सिंचाई कर सकते हैं। आपको अपनी फसल से एक पौधे को उखाड़ कर देखना है। अगर दोस्तों उसमें जड़ों का विकास इस तरह से हो चुका है तो आप अपनी गेहूं की फसल में पहली सिंचाई कर सकते हैं।
दोस्तों, इस अवस्था में सिंचाई करने से आपकी पौधे की जड़ें मजबूत रहेंगी और आपका पौधा अच्छी ग्रोथ करेगा। जब आपका पौधा अच्छी ग्रोथ करेगा, जड़ें मजबूत होंगी तो ज़्यादा से ज़्यादा कल्लों की संख्या बनेगी और ज़्यादा से ज़्यादा कल्लों की संख्या बनेगी तो आपकी गेहूं की फसल ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन देगी।
दोस्तों, मेरी ये जानकारी अगर आप लोगों को अच्छी लगी हो और खेती से जुड़ी हुई सभी प्रकार की जानकारी अगर आप पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल Bundelkhand Farming को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को लाइक एंड शेयर करें।